Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का, कैसे हैं आप सभी? तो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हो कि कल से मैंने एक सीरीज लॉन्च की है जिसका नाम है Puzzle Ka Post Mortem. आज उसका पार्ट टू है। आई एम रियली सॉरी, मैं थोड़ा सा वीडियो लेट डाल रहा हूँ बिकॉज मेरी खुद तबीयत नहीं सही है, बट अगर सीरीज शुरू की है तो अगले दिन ब्रेक करना भी गलत है, तो और कल संडे है तो फिर दिक्कत हो जाएगी मेरे लिए। तो आज हम ये पार्ट टू करने वाले हैं। और सॉरी फॉर कि थोड़ा सा लेट आ रहा है, लेकिन जितने भी लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, क्योंकि ये सीरीज आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जितने भी लोग बिगनर हैं, जिनको Puzzle के बेसिक्स नहीं पता है, जिनको Puzzle के कंडीशन कैसे नोट करते हैं, Puzzle को कैसे मर्ज करते हैं, कंडीशन को कैसे उसको देखते हैं, उसमें पॉसिबिलिटीज़ कितनी बन रही है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में one by one crystal clear तरीके से मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है जितने भी लोग bankingexam 2024 की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो जितने भी लोग आपके दोस्त जन हैं, भाई बहन हैं, सबको ये वीडियो शेयर करिएगा, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं वीडियो में क्या है। ये मेरा Telegram चैनल है, इसको ज्वाइन कर लो। यहाँ पर वीडियो के लिंक और पीडीएफ मैं शेयर करता रहता हूँ आप लोगों के साथ, और भी अदर वीडियो बनाता हूँ उसकी भी लिंक और जो, अ, पीडीएफ होती है वो वहाँ पे शेयर करता हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है आज की वीडियो में। तो अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। हमारा टॉपिक है Puzzle Ka Post Mortem, जिसमें हम Puzzle के बारे में बहुत ही डिटेल्ड वे में समझते हैं, सीखते हैं, ठीक है। तो जब आपके पास सामने Puzzle खुलता है तो आप करते क्या हो, पहले तो ये सोचो, ठीक है। उसके बाद मेरा वीडियो देखो, मैं क्या करता हूँ, मैं कैसे Puzzle को सॉल्व करने का अप्रोच क्या है मेरी सॉल्व करने की, ठीक है। तो सबसे पहला काम मेरे हिसाब से क्या करना चाहिए, एक माइल्ड सा रीडिंग कर लो, हल्का सा रीड करके देख लो कि Puzzle किस चीज़ पर है। तो जैसे मैंने इसको रीड किया, eight person R S T U V W X Y, मतलब समझ आ गया आठ लोग हैं, are sitting around circular table, एक सर्कल टेबल पर बैठे हैं फेसिंग द सेंटर और सेंटर देख रहे हैं। तो मुझे समझ में आ गया कि आठ लोग सर्कल टेबल पर बैठे हैं और अंदर की तरफ देख रहे हैं और सेम ऑर्डर में नहीं है, बस इतना मुझे पता चल गया। ये में हो जाने के बाद आपको सीधे आना है और वो टेबल बना लेनी है जिस पे उनको बैठाना है। बनाने का कारण भी मैं बताया हूँ आपको, दोबारा बताऊंगा। इस टेबल को बनाने का सबसे बड़ा कारण ये है कि अगर मान लीजिए कोई ऐसी कंडीशन आपको मिल जाती है जो डायरेक्ट टेबल में पुट हो रही हो, तो उसको आप डायरेक्टली पुट कर सकते हो, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना। तो ये मैंने टेबल बनाई और सबके सब अंदर की तरफ देख रहे हैं, तो सबको मैंने अंदर की तरफ दिखा भी दिया कि भाई आप लोग अंदर की तरफ देख रहे हो, ठीक है। ये हो गया। अब ध्यान से सुनना मेरी बात को, जो बंदा यहाँ पर बैठा है इस जगह से ना, इस साइड वाले जितने भी होंगे वो राइट साइड है इनका, और इधर साइड वाले जितने भी होंगे वो लेफ्ट साइड है इनका, ठीक है। मतलब क्लॉकवाइज जो डायरेक्शन होगी वो लेफ्ट होगी और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन राइट होगी, ठीक है। इसी में नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट लोगों को इसी में दिक्कत आती है और इसका मैंने सॉल्यूशन आपको दे दिया, ठीक। चलो।
R sits second to the right of T, R जो है वो टी के सेकंड राइट में, किसके सेकंड राइट में है, टी के। तो पहले हम किसको लिखेंगे, टी को। किधर है, राइट में है, तो र-, एक, एक सेकंड, एक छोड़ेंगे और आर लिख देंगे। अब ये कैसे जानेंगे कि ये फिक्स है, तो फिक्स करने के लिए हम बना देंगे एरो कि ये सेकंड राइट में है, ठीक है। चलो, only two person sit between T and U, और टी और यू में दो लोग बैठे हुए हैं। चलो, अब इसमें नहीं पता कि यू किधर है, राइट या लेफ्ट, तो मैंने एरो नहीं बनाया, ठीक है, लिख दिया राइट में लेकिन एरो नहीं बनाया, तो मतलब ये फिक्स नहीं है, ठीक। V sits immediate right of Y, Y के इमीडिएट राइट में वी बैठा हुआ है, ऐसे मैंने बना दिया, ठीक है, और ये इनका पोजीशन बना दिया। वाई हु नीदर, अच्छा हु किसके लिए आता है, हु हमेशा अपने से जस्ट पहले वाले बंदे के लिए आता है, याद रखना, और एंड जो पीछे वाला बंदा है उसके लिए आता है, ठीक है। तो Y who neither sits adjacent to U nor sits second to the right of U, U के फर्स्ट राइट सेकंड राइट में वाई नहीं बैठेगा और अगल बगल भी नहीं बैठेगा, ठीक है। यू तो मैंने उस जगह पे लिखकर काट दिया, ठीक है। ऐसे आपको कंडीशन नोट करनी है, सेम एज जैसे मैं नोट कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ तक हो गया। S sits second to the right of V, V के फर्स्ट राइट सेकंड राइट में एस बैठा है, वी के सेकंड राइट में एस बैठा है। Only two people person sit between S और डब्ल्यू, एस और डब्ल्यू में दो लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। सेम एज जैसे टी आर और टी यू वाली कंडीशन थी, ये भी वैसी ही कंडीशन है, ठीक है। चलिए, both X and S are not immediate neighbours, मतलब एक्स जो है वो एस के अगल बगल नहीं होगा। जैसे ही हमारी सारी कंडीशन लिख देंगे हम, जल्दी से इनको एक सर्कल में बंद कर देंगे। क्यों बंद कर देंगे? क्योंकि हम इससे आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कौन सी कंडीशन अलग है, कौन सी एक में है। अच्छा, इतना हो जाने के बाद क्या करना है? इतना हो जाने के बाद जनरली लोग शुरू कर देते हैं Puzzle को बनाना, लेकिन गलत है वो। <clears throat> करना क्या होता है, आपको कंडीशन को मर्ज करनी होती है। देखिए कितनी कंडीशन मर्ज हो रही है आपस में, उसके बाद Puzzle को शुरू करना, ठीक है। ध्यान से देखना, टी यहाँ पे भी कॉमन है, टी इसमें भी कॉमन है, मतलब इसमें से इसमें टी का हम निकाल सकते हैं, टी को अगर पुट करेंगे तो दोनों हम खेल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, यू इसमें कॉमन है तो यू इसमें भी कॉमन है, ठीक है। वाई इसमें कॉमन है, यू इसमें कॉमन है, देखो यू इससे भी कॉमन है, ठीक है। वी इसमें कॉमन है तो वी इसमें भी कॉमन है, और एस में इसमें कॉमन है तो एस इसमें भी कॉमन, मतलब एक ही कंडीशन से सारी कंडीशन लिंक है। मतलब अगर टी और आर को हम रखना शुरू करें तो हम एक एक करके सबको रख सकते हैं। लेकिन ध्यान से सुनना, अभी भी एक बात अलग क्यों है ये लेक्चर सारे लेक्चरों से, इसका रीज़न बताऊंगा। पहला तो बता दिया आपको मैंने कि मर्ज करना। सेकंड रीजन सुनिए, टी और आर के लिए आपके पास एक ये है, ये तो फिक्स था कि भाई टी और आर राइट, आर राइट में होगा, ठीक है, लेकिन यू फिक्स नहीं था। यू के लिए दो पॉसिबिलिटी बनेगी, एक बार यू यहाँ हो सकता है, एक दो छोड़कर टी से यू, एक बार टी और आर ऐसे होगा और एक दो छोड़कर यू यहाँ पे हो सकता है।
हो सकता है ना, मतलब आपकी पहली पॉसिबिलिटी ये बनी और आपकी दूसरी पॉसिबिलिटी ये बनी। अब शुरू करेंगे Puzzle को बनाना, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आप जो कंडीशन रख रहे हो उसमें कितनी पॉसिबिलिटी बन रही है, ठीक है। और मैं ये रिकमेंड करूँगा कि दो पॉसिबिलिटी से ज़्यादा अगर बन रही है तो मत शुरू करना उस Puzzle से, उस पर्टिकुलर कंडीशन से, और कंडीशन खोजो दूसरी, ठीक है। और जब ना मिले तब तो भाई शुरू करना ही पड़ेगा, मजबूरी है ना। <clears throat> तो फिलहाल हम इससे शुरू करेंगे। चलो मैंने टी को यहाँ रखा, पहली कंडीशन चेक कर रहा हूँ, ठीक है, पहली पॉसिबिलिटी। टी को मैंने यहाँ रखा, एक छोड़कर आर को यहाँ रखूंगा और जस्ट इसके यू यहाँ आ जाएगा। अब देखना जो निगेटिव कंडीशन है, इस यहाँ तक तो मैंने यहाँ इस इन दोनों को तो मैंने रख दिया, ठीक है। अब देखो इससे लिंक इंटरलिंक कंडीशन देखो, यहाँ पे ये वाली ये वाली कंडीशन देखना, <clears throat> यू के अगल बगल वाई नहीं होगा और यू के फर्स्ट राइट सेकंड राइट में भी वाई नहीं होगा। देखना यू का first right second right Y यहाँ पे नहीं होगा, वाई यहाँ पे नहीं होगा और वाई यहाँ पे भी नहीं होगा। यहाँ पे क्यों नहीं होगा? क्योंकि वाई के इमीडिएट राइट में वी बैठा हुआ है, ठीक है। अब वाई कहाँ बचा? अब मजबूरी में वाई को यहीं रखना है और वी को यहीं रखना है, खेल खत्म, बन गई बदल। वी को यहाँ रखा, एक छोड़कर राइट में एस बैठा हुआ है, एस को यहाँ रखूंगा, एस <coughs> सॉरी एस को यहाँ रखा, एस को रखते ही दो छोड़कर डब्ल्यू रख देंगे, एक दो छोड़कर डब्ल्यू यहाँ रख नहीं सकते तो डब्ल्यू को मुझे यहाँ रखना पड़ेगा और डब्ल्यू यहाँ रखते ही एक्स यहाँ आ जाएगा। बन गई Puzzle, कुछ करना ही नहीं था इसमें, है ना। लेकिन संतुष्टि नहीं होगी। संतुष्टि क्या नहीं होगी? क्योंकि हमने दूसरी वाली पॉसिबिलिटी को चेक ही नहीं किया है। तो मेरे तो संतुष्टि नहीं होती है भाई जब तक मैं चेक नहीं करता हूँ। अच्छा कैसे पता करो कि ये वाली सही है? तो ये जो बनाई थी ना मैंने पॉसिबिलिटी, उसको क्रॉस चेक कर लो कंडीशन से। सारी कंडीशन अगर सही है उस पर्टिकुलर जगह पे तो वो सही है, ठीक है। चलो अभी सेकंड वाले में मैं गलत करके दिखाऊंगा कैसे वो गलत हो रही है। टी और आर तो सेम रहेगा, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, सबको पता है। ध्यान से देखना, एक दो छोड़कर यू इस बार यहाँ रख रहा हूँ, वहां पे रखा था पिछली बार ना, इस बार यहाँ रख रहा हूँ। राइट इस साइड होगा तो वाई यहाँ नहीं होगा, वाई यहाँ नहीं होगा, वाई यहाँ नहीं होगा, नहीं होगा, वाई यही होगा हंड्रेड परसेंट इस केस में, क्योंकि वाई तो यहाँ भी नहीं होगा, यहाँ पे बगल में कैसे बैठाओगे वी को, ठीक है। तो इतनी कंडीशन गई यहाँ पे, वाई की प्लेस मिल गई, वाई के राइट में कौन है, वी, ठीक है, अभी तक तो सबसे चल रहा है। वी से एक छोड़कर एस रखना है, रख दूंगा मैं इसको, एस से दो छोड़कर डब्लू रखना है, एक दो छोड़कर डब्लू यहाँ रख दूंगा, एक्स भाई बन तो ये भी गया। ध्यान से देखो कंडीशन मैच कर रही है, कंडीशन सही है सारी है। लास्ट कंडीशन देखो, इस कंडीशन को देखो, एस के अगल बगल एक्स नहीं होना चाहिए, यहाँ पे देखो भाई बगल में बैठा दिया तुमने, है ना, तो ये कंडीशन गलत हो गई। इसका मतलब हमारे जो पहली पॉसिबिलिटी रखी थी हम लोगों ने वो हमने सही रखी थी, ठीक है ना। तो क्या क्या रखी थी याद है जिसको, तो कमेंट बॉक्स में बताना कि हाँ मुझे याद थी वो, ठीक है। यू को यहाँ रख दिया था और <clears throat> वाई को यहाँ रख दिया था, वी को यहाँ रख दिया था, एस को यहाँ रख दिया था, डब्लू को यहाँ रख दिया था और एक्स को यहाँ रख दिया था। ये हमारी फाइनल पॉसिबिलिटी बनी थी। तो आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, नहीं समझ में आई थोड़ा वीडियो स्लो करके देखना, फिर भी ना समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स खुला हुआ है आपके लिए ये कमेंट बॉक्स, तो आप उसमें कमेंट करके बताना। अच्छा लगे तो भी कहना कि हाँ सर अच्छा था, ना अच्छा लगे तो भी बताना कमी कहाँ थी, ठीक है। मैं अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करूंगा आपके हिसाब से, ठीक। चलिए।
एक बार मैच कर लीजिए answer. T S R U W, T S R U W एकदम एग्जैक्ट बना दिया क्या? एक्स वाई और वी, एक्स वाई एकदम एग्जैक्टली बना दिया ना, टी की पोजीशन रखते ही एकदम एग्जैक्ट बन गई। चलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है हमारे पास एक टेन परसेंट पैरेलल रो का, ठीक है। ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ये भी बहुत मज़ेदार है, मुझे अच्छा लगता है इसे बनाना। मैं आपको सिखाऊंगा अपनी अप्रोच कैसे इसको सॉल्व किया जाता है, ठीक है। चलिए देखिए क्या करते हैं हम इसमें हम लोग। अच्छा, जो सर्कुलर Seating Arrangement थी ना, उसका एक और तरीका होता है जब हम उसको लाइन से बनाते हैं। फिलहाल मैं लाइन से नहीं बताऊंगा आपको, आप लोग डिमांड करो कि सर मुझे सर्कुलर Seating Arrangement को, जो जनरली थ्रेड मेथड से बहुत फेमस है, अगर आप लोग कहोगे कि आप लोग को थ्रेड मेथड सीखना है कि अच्छे से थ्रेड मेथड से कैसे बनाएं सर्कुलर को, कमेंट बॉक्स में बोलोगे, तब मैं नेक्स्ट जो वीडियो डालूंगा सर्कुलर का, उसमें आपको थ्रेड मेथड भी सिखाऊंगा बहुत अच्छे से, ठीक है, Basic से। चलिए <clears throat> 10 person sitting, uh, are sitting in two parallel row facing toward each other such that row 1 में ये लोग बैठे हुए हैं and sitting, uh, and, uh, facing north, row 1 वाले फेसिंग नॉर्थ में हैं और ये लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, वाइल रो 2 में ये लोग बैठे हुए हैं और फेसिंग साउथ में देख रहे हैं। चलो हमें इतना पता चल गया कि रो 1 में कौन बैठा है, रो 2 में कौन बैठा है और रो 1 कहाँ देख रहा है, रो 2 कहाँ देख रहा है। तो भाई सीधे बना लो ना फिर उसको, चलो बना लेते हैं। तो मैंने बनाया एक रो ये और थोड़ा सा गैप देके एक रो ये बनाया, ठीक है। अब इसमें 1 2 और 3 4 और 5, 5 लोग बैठे हुए हैं, तो 5 5 लोग का बना लेते हैं, ठीक है। ये आपकी रो 1 है। रो 1 मैंने ये क्यों रखा, क्योंकि ये रो 1 वाले जितने भी हैं वो देख रहे हैं नॉर्थ की तरफ, मतलब ऊपर की तरफ, ठीक है। नॉर्थ यही तो होता है, नॉर्थ साउथ है ना, तो ऊपर की तरफ देख रहे हैं। <clears throat> चलो देखो कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया। हाँ, रो 1 में कौन बैठा है, M N O P Q, M N O P और क्यू बैठे हैं रो 1 में। सब ऊपर की तरफ देखेंगे तो ये आपका राइट और ये आपका लेफ्ट, ठीक है, कंफर्म। ये चीज आपको बनानी है, ये नहीं बनाओगे तो Puzzle में कंफ्यूज रहोगे, ठीक है। ये बनानी है आपको हर जगह जहां पे ये बोलेगा। सेकंड रो की बात करते हैं तो इसमें आर एस टी यू और वी, अगर ये नीचे देखेंगे तो लेफ्ट और राइट बदल जाएगा, बदल जाएगा ना, ऐसे इसको बॉक्स में बंद कर दो, ठीक है। चलिए आप शुरू करते हैं Puzzle को बनाना। ध्यान से देखना, इस Puzzle में एक बहुत ही शानदार हैक से मैं आपको कराऊंगा Puzzle, ठीक है, अगर वो हैक होगा इसमें तो। <clears throat> देखो वी आर, अच्छा सॉरी सॉरी यहाँ तो हो गया द सेम ऑर्डर, ठीक है। P sits at one of the extreme end. अच्छा पी किस लाइन में है, पी इस लाइन में है, तो दो ही एंड है, या तो यहाँ बैठेगा या तो यहाँ बैठेगा, है ना, और तो कहीं बैठेगा नहीं। चलो पी को ऐसे लिखते हैं, पी एंड पर बैठा है, ठीक है। Okay, U sits diagonally opposite to P. अच्छा, यू भी डायगोनली अपोजिट पी है, मतलब अगर पी यहाँ बैठा है तो यू यहाँ बैठेगा, ठीक है, और <clears throat> अगर पी यहाँ बैठा है तो यू यहाँ बैठेगा, मतलब यू अपोजिट एंड पे बैठेगा, ठीक है, पी से। तो ऐसा बनाते हैं, अगर ऐसे मान लो यू यहाँ बैठ गया और यू यहाँ बैठ गया, दो बनाते हैं, ठीक है, ऐसे बनना समझ में आ जाएगा, ठीक है। वैसे याद रखने वाली कंडीशन है, इसको याद रख सकते हो आप। Only two person sit between U और टी, यू और टी में दो लोग बैठे हुए हैं, चलो यू एक दो छोड़कर टी, देखो मैंने एरो नहीं बनाया इस बार भी, कहीं भी बैठ सकते हैं ना भाई। अगर यू जो बैठा राइट हैंड पे बैठा तो उसके लेफ्ट में हो जाएंगे, उसके मतलब राइट में हो जाएंगे उस पर्टिकुलर जगह के हिसाब से, और इधर बैठा लेफ्ट वाले एंड पे हमारे हिसाब से तो उसके लेफ्ट में हो जाएंगे, ठीक है। चलो अभी देखेंगे और बताएंगे उसको भी। यहाँ तक हो गया था, ये हो गया हमारा, ठीक, only two percent U T, ठीक है, यू टी तक यहाँ तक हो गया था। चलो, M sits adjacent to the one who faces T, ध्यान से सुनना, जो टी को देखता है, जो टी को देखता है उसके अगल बगल एम बैठा हुआ है। कंडीशन को मैंने यही मर्ज किया, अलग से लिखने की जरूरत ही नहीं है इसको, ठीक है ना। चलो, Q sits second from the left end. एक चीज इस कंडीशन को लिखने पहले एक चीज मैं दिखाना चाहूंगा आपको, ध्यान से देखना। टी के नीचे ही मैंने एम बनाया, क्यों? क्योंकि टी ऊपर वाले रो में था और एम नीचे वाली रो में था, मैंने ऊपर नहीं बनाया। इस बात का भी इस रो वाले केस में आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलिए आगे देखो क्या कह रहा है, क्यू सिट्स सेकंड फ्रॉम, अच्छा यहाँ पे देखते हैं, Q sits second from the left end. अच्छा, क्यू के बारे में बता दिया कि लेफ्ट एंड से सेकंड में बैठा हुआ है, तो क्यू नीचे वाली रो में है, है ना, और लेफ्ट एंड कहाँ है, ये है लेफ्ट एंड आपका, तो क्यू यहाँ पर बैठा है, बता दिया इसने, ठीक है। अच्छा, V sits immediate right of S, S के इमीडिएट राइट में कौन बैठी हुई, अच्छा तो हाँ, जो हैक बता रहा था ना, आप देखना ध्यान से, एस के इमीडिएट राइट में भी जनरली यही होता है। इसके पहले वाली Puzzle में मैंने आपको बताया कि एस के राइट में भी मैंने बना दिया, लेकिन ध्यान से देखो एक बार, एस कहाँ बैठा है, एस बैठा है रो टू में, और रो टू वाले कहाँ देख रहे हैं, नीचे देख रहे हैं, तो वहां पे जो राइट और लेफ्ट मैंने लिखा है इसीलिए लिखा है कि ताकि यहाँ पर आप सीधा सीधा बी को ऐसे लिख दो और इधर लिख दो ऐसे सिंपल। अब आपको ये कंडीशन सीधे उठानी है और पुट कर देनी जाके टेबल में, बस और कुछ नहीं करना है, ठीक है ना। ऐसा लिखना है आपको, थोड़ा प्रैक्टिस करोगे समझ में आ जाएंगी चीजें आपको, ठीक। The one who sits adjacent to R faces O, the one who sits adjacent to R faces O. ध्यान से सुनना, जो भी आर के अगल बगल बैठा हुआ है, मतलब ये या फिर ये, वो ओ को देखता है, ठीक है ना, ऐसा, ठीक। अब इतनी कंडीशन हमारी बनकर रेडी हो गई हैं और हमें इसको पुट करना है टेबल में, ठीक है। अब कर लेंगे पेन को चेंज और कोशिश करेंगे कंडीशन को मर्ज करने की, देखते हैं कोई कंडीशन मर्ज हो रही है नहीं।
देखो यू और टी वाली एक कंडीशन तो मर्ज हो गई, मुझे दिखी, इसके अलावा मुझे कोई कंडीशन मर्ज होती नहीं दिख रही है, ठीक है। पी की दो पॉसिबिलिटीज बनेंगी, पी एक बार लेफ्ट हैंड पे आएगा, एक बार राइट हैंड पे आएगा, ठीक है। लेफ्ट हैंड से शुरुआत करेंगे, हमेशा आप याद रखेंगे, लाइन वाली Puzzle हो या <clears throat> ये वाली चीज़ें हो, आप अगर शुरू भी कर रहे हो किसी भी कंडीशन, मान लेते हैं कि हमने अगर ऊपर से कोई <clears throat> कोई कंडीशन शुरू करनी थी तो ऊपर में भी लेफ्ट हैंड ये वा-, ये वाला होता है, तो यहाँ से शुरू करना हमेशा, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो चलिए पी को अगर मैंने यहाँ रख दिया तो ऑटोमेटिकली यू यहाँ आ गया, आ गया। चलो यू यहाँ आया तो एक दो छोड़कर टी यहाँ आ गया कहीं, टी के अगल बगल वाले में कोई एक एम होने वाला है तो एम यहाँ पर हो जाएगा, भाई उधर तो पी बैठा हुआ था, है ना, इतना हो गया। अच्छा एस और वी को सीधा सीधा उठा के कहाँ रख सकते हो, यहीं पर रख सकते हो। एस और वी को सीधा सीधा उठा के मैंने यहाँ रख दिया। अब बताओ मुझे आर कहाँ आएगा, आर यहाँ आएगा, तो क्या ये सही है? ओ को तो मैं रख ही नहीं पा रहा हूँ, इसका मतलब ये गलत है। पी किस एंड पे आएगा अब, तो गलत हो गया हमारा एक कंडीशन। अब सिंपल सा दूसरी कंडीशन रखेंगे और Puzzle हमारी बन जाएगी। पी को यहाँ रखा, यू को मैं यहाँ रखूंगा, टी को मैं यहाँ रखूंगा, एस और वी को मैं यहाँ रखूंगा, और यहाँ पर रखूंगा किसको, आर को, तो ओ मेरा यहाँ पे आएगा, ठीक है, इतना हो गया। अच्छा टी के अगल बगल वाले में कोई एक एम था तो एम यहाँ पे आ जाएगा, और बच कौन गया, एन यहाँ पर आ गया। समझ में आया? नहीं आया, कोई बात नहीं, दोबारा समझो, रिपीट मोड में मत देखना, समझाएंगे, ठीक है, ध्यान से देखना। पहली वाली कंडीशन गलत हुई थी वो समझ में आ गया था। चलो पी को मैंने यहाँ रखा तो डायगोनली अपोजिट में यू था, था ना। चलो यू से दो छोड़कर टी था, एक दो छोड़कर मैंने टी को यहाँ रखा, रखा, ठीक है। टी के सामने वाले के अगल बगल में एम था, तो टी के सामने वाला तो ये है, उसके एक साइड में पी बैठा तो दूसरी साइड में जाहिर सी बात है एम बैठेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। ये कंडीशन भी हो गई, ये कंडीशन भी हो गई। एस और वी के लिए जगह कहाँ है? एस और वी के लिए सिर्फ एक जगह है, यहाँ पे एस को यहाँ रखेंगे और वी को यहाँ रखेंगे। देखो मैंने जब पहले ही उसको बना रखा था तो मैं सीधे उठा के पुट कर दिया, उसको कुछ करना ही नहीं पड़ा मुझे, ठीक है ना। अगर मैं एस और वी ऐसे बनाता तो मैं शायद एस और वी को बदल देता, गलती हो जाती है, ठीक है, इसी वजह से पहले से ही उसको लिख लेना है, ठीक है। अब बची सिर्फ आर वाली कंडीशन, तो आर को मैं अगर यहाँ रखूंगा तो आर के सामने, आर के अगल बगल वाले को ओ देख रहा था, तो ओ यहाँ आ जाएगा, आर के बगल टी बैठा उसको ओ देखता है, ठीक है ना। अब कोई एक बच गया एन, तो एन को यहाँ रख देंगे और ये हमारी Puzzle बन के रेडी हो गई, है ना। एक बार चेक कर लेते हैं, U V S T R, U V S T R N Q M O P, N Q M O P, exactly सही बनी है, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। समझ में आई हैं तो कमेंट बॉक्स में बताओगे कि समझ में आई है सर, मज़ा आ रहा है। नहीं समझ में आई है तो भी बताओगे सर यहाँ पर दिक्कत हो रही है, आप इसको प्लीज़ और अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया करो, ठीक है ना। चलो।
और एक इन्फॉर्मेशन है, Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, बहुत सारी पीडीएफ्स हैं जो मैं वहाँ पर डाल रखा हूँ, जैसे मंथली वोकैब की है, वीकली वोकैब की है, Puzzle Seating Arrangement की प्रैक्टिस पीडीएफ है, साथ ही वीकली स्पीड बूस्टर मैं देता हूँ, मंथली डेली स्पीड बूस्टर देता हूँ, SBI Clerk मेंस लेवल की Puzzle की मैंने पीडीएफ प्रोवाइड कर रखी है। तो आप वहाँ पर जाकर एक बार इसको देखो, Telegram चैनल में जाओ, देखो, बहुत सारी पीडीएफ वहाँ पर पड़ी हुई है, ठीक है। तो ये Telegram की आईडी है at the rate professional underscore banking underscore official, आप सर्च करोगे मिल जाएगा, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, वहाँ पर भी क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना, अच्छा लगा तो भी बताना, नहीं अच्छा लगा तो भी बताना, क्या मैं और सुधार कर सकता हूँ वीडियो में ये भी बताना, ठीक है। चलो फिलहाल वीडियो में इतना था, अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.